Hello students, today I am going to explain you lesson number 12 Columbus Discovers America part 1. तो ये लेसन का जो टाइटल है इसमें ये बता रहे हैं कि कोलंबस ने किस तरह से अमेरिका की खोज की थी। So let's start the lesson. In the fifteen century European seamen were trying to find a sea route to India. Fifteen century की बात है, जो यूरोपियन सीमैन थे, सेलर थे, वो सी रूट, इंडिया का सी रूट ढूंढ रहे थे। सी रूट मतलब समुद्री रास्ता। जो पोर्चुगीज शिप्स थे, पोर्चुगीज मतलब पोर्चुगल के लोगों को कहा जाता है, जैसे इंडिया के लोगों को इंडियन, उसी तरह से पोर्चुगल के लोगों को पोर्चुगीज कहा जाता है। और पोर्चुगल एक ऐसी कंट्री है जो यूरोप कॉन्टिनेंट में है। तो पोर्चुगल शिप्स क्या करने लगे, they tried sailing down the west coast of Africa. Coast मतलब समुद्र। अफ्रीका के वेस्ट कोस्ट में उन्होंने सेल किया विद द होप, इस उम्मीद के साथ कि वो समुद्र, वो सी रूट ढूंढ लेंगे उस कॉन्टिनेंट के अराउंड। और इस प्लान में, इस चीज में, इस प्लान में वास्को डिगामा सक्सीडेड हो गया था 1498 में। एक जिनोवा सेलर था, जिनोवा कंट्री, जिनोवा सिटी का, जो इटली में है, जिनोवा सिटी का सेलर जिसे जिनोई सेलर कहा जा रहा है, जिनोई सेलर जिसका नाम था क्रिस्टोफर कोलंबस, उसे एक नया आइडिया आया। His plan was to sail west. उसका प्लान था वेस्ट की तरफ पूरा सेल करने का, क्योंकि उसका ऐसा मानना था कि अगर अर्थ बॉल की तरह गोल है तो अगर ईस्टर्न, अगर पूरा कंप्लीटली वेस्ट में सेल कर लिया जाए तो नेचुरली ईस्टर्न लैंड पर पहुंच, पहुंचा जा सकता है और इस तरह से इंडिया का सी रूट मिल सकता है। Of course no one had so far reach the east in this way, लेकिन इस तरह से आज तक कोई भी ईस्ट नहीं पहुंचा था। लेकिन उसने ये वॉयज, वॉयज मतलब क्या होता है, जब हम शिप से जर्नी करते हैं तो उसे कहा जाता है वॉयज। तो उसने वॉयज करने की सोची अगर उसे कोई शिप्स दे दे और कुछ मैन, कुछ सेलर्स दे दे। लेकिन पोर्चुगल के राजा ने इस प्लान में कोई इंटरेस्ट नहीं दिखाया, उन्हें ऐसा लगा कि ये नहीं सक्सीड होगा। तो कोलंबस स्पेन गया, स्पेन के कोर्ट में वहां पर उसने मनाया किसको, परसुएड मतलब मनाना, किंग और क्वीन को स्पेन के उसे शिप्स देने के लिए। और उसे कितने शिप्स मिल गए, तीन शिप मिल गए। और उसको कहाँ पर रेडी होने के लिए कहा गया, in the port of palace, जहां से शिप जाते हैं उसे पोर्ट कहा जाता है, तो पैलेस के पोर्ट में वो रेडी होने के लिए उसे कहा गया। Now coming to the next page. But when Columbus try to collect the crew, crew का आपको पता ही होगा, जो ग्रुप ऑफ मैन जो सी पर जाते हैं, समुद्र, समुद्री के थ्रू जाते हैं। तो जब वो क्रू कलेक्ट करने लगा तो उसने देखा कि उसके साथ कोई भी आने को तैयार नहीं था, क्योंकि उन्हें डर था इस तरह की खतरनाक और इस तरह की लंबी जर्नी या वॉयज करने के लिए जो बिल्कुल अननोन सी में थी।
अननोन मतलब जिस सी के सी में आज तक कभी कोई नहीं गया, वहाँ पर जर्नी करने से सब डर रहे थे तो उसके साथ कोई नहीं आया। Columbus ने उन्हें प्रॉमिस भी किया कि वो उन्हें कुछ अवार्ड रिवॉर्ड देगा, लेकिन फिर भी कोई उसके साथ आने को तैयार नहीं हुआ। फिर एंड में उसने बैगर्स को और क्रिमिनल्स को प्रिजन से कलेक्ट किया और उनको फोर्स किया कि उसके साथ वो आए क्रू को ज्वाइन करें। तो फाइनली वो दिन आया Friday third of August 1492 में Columbus ने अपना सेल अपनी जर्नी स्टार्ट की। फ़र्स्ट डेस्टिनेशन डेस्टिनेशन मतलब कोई प्लेस जहाँ पर हम जा रहे हैं तो उसका फ़र्स्ट डेस्टिनेशन क्या था? कैनारी आइलैंड्स सबसे पहले वो कैनारी आइलैंड पे पहुँचा और उस उस जमाने में, उस टाइम के यूरोपियन उस आइलैंड के बारे में क्या सोचते थे? These islands were the western most point of known world वो जो आइलैंड था, वो वेस्टर्न पॉइंट था पूरे दुनिया का नोन वर्ल्ड का। और उसके आगे एक ऐसा ग्रेट अननोन समुद्र आता है, जिसके जिसमें आज तक किसी ने नहीं एक्सप्लोर किया था, कोई भी वहाँ आज तक नहीं गया था और उसके आगे भी नहीं गया था। कि उन स, उन आइलैंड्स के बारे में लोगों की क्या क्या थॉट्स थे? In the minds of common people these seas were filled with all kind of imaginary dangers लोग सोचते थे कि ये जो सीज है समुद्र है वो खतरों से भरे हुए हैं। कुछ लोग सोचते थे कि वहाँ पर नरक का दरवाज़ा खुलता है doorway to hell lay open there others again thought that somewhere in these western seas कुछ सोचते थे कि इस सीज इन समुद्रों में वेस्टर्न सीज में दुनिया खत्म हो जाती है world came to an end और कुछ लोग मानते थे कि इस समुद्र में ऐसे सी स्नेक्स हैं जिनकी बाइट जो है, से बाइट है डेडली बाइट डेडली है मतलब उनके काटने से मर जाते हैं। तो इस तरह के लोगों का सोचना था। On the way to the Canary Island Canary Island के रास्ते पर एक शिप पिंटा शिप शिप का नाम है, उसका रडर खो गया। रडर क्या होता है? वो जो स्टीयरिंग के लिए यूज़ होता है, उसे रडर कहा जाता है। लेकिन ये एक्सीडेंटली नहीं हुआ था, ये शायद किसी ने जानबूझ के किया था, जिसको वॉयज आगे ले जानी नहीं थी, जर्नी आगे नहीं बढ़ानी थी who did not want to take part in the voyage तो Columbus को वहीं पे रुकना पड़ा कैनेरी आइलैंड पे शिप के रिपेयर के लिए। फिर पिंटा को रिपेयर किया गया, उसमें नया रडर लगाया गया और फिर उनकी जर्नी वापस शुरू हुई। From now they were in completely unknown seas अब आगे उनकी जर्नी बढ़ती जा रही थी और वो बिल्कुल अननोन सी में पहुँच गए थे। वो जाते ही जा रहे थे they sailed on and on लेकिन अभी तक समुद्र खत्म नहीं हो रहा था। इस तरह से दिन गुजर रहे थे और फियर्स उनके मन में जो डर था वो बढ़ता जा रहा था। एट्थ डे आठवां दिन हो गया था। उन्होंने क्या देखा? They saw two birds flying over the sea उन्होंने दो बर्ड देखे जो समुद्र के ऊपर ऐसे उड़ रहे थे। इससे उन्हें ऐसा लगा कि शायद लैंड पास में ही है, लैंड आने ही वाली है। लेकिन उनकी जो उम्मीद थी वो फॉल्स निकली। This hope turn out to be false then all of a sudden they came upon a strange kind of sea उसके बाद ऐसा हुआ कि उन्हें एक अलग ही तरह का समुद्र देखने को मिला, जिसकी सरफेस किससे कवर्ड थी? सीवीड से। सीवीड क्या होता है? एक समुद्री प्लांट होता है। और ये जो सी था सीवीड से भरा हुआ, उसको सरगासो सी कहा जाता था। It covers an area seven times the extent of France और वो इतने एरिया में फैला हुआ था कि फ्रांस जितना बड़ा है, उसका सेवन टाइम्स ज़्यादा। Seeing it the sailors were terrified terrified मतलब कंप्लीटली घबरा जाना। तो ये सब देख के तो सेलर्स बिल्कुल ही टेरिफाइड हो गए थे। But when they saw that the ships cut their way through this seaweed easily, they took heart again. Took heart मतलब जब कोई राहत मिलना किसी चीज़ से डर डर के बाद एक राहत सी मिलना, उसे कहेंगे टुक हार्ट तो उन्होंने देखा कि जब शिप वहाँ से रास्ता कट करके निकल रहा था सीवीड के थ्रू तो उन्हें थोड़ा अच्छा फील हुआ। बट सून हम समथिंग हैपन फिर एक ऐसी ऐसी घटना हुई जिससे उनका डर बढ़ा। जो कंपास होती है, जो डायरेक्शन बताती है, उसका जो नीडल थी वो पॉइंट करना चाहिए था उसे नॉर्थ में, लेकिन वो नॉर्थ वेस्ट की तरफ़ ही पॉइंट कर रही थी। When this was observed the crew demanded that the ship should immediately turn back home तो ऐसा होने लगा तो क्रू ने डिमांड किया कि घर वापस जाना चाहिए शिप को लेकर। बट कोलंबस इस बात के लिए बिल्कुल तैयार नहीं था क्योंकि इतनी दूर आने के बाद वापस जाना तो वो, वो सोच ही नहीं सकता था। It was unthinkable for him उसके लिए ये बिल्कुल अपनी लाइफ और फॉर्च्यून को खत्म करने जैसा ही था क्योंकि उसने मन में निश्चय किया था डिटरमाइंड था वो कि वो आगे तक जाएगा कंप्लीटली तो क्रू तो बिल्कुल डरा हुआ था उन्हें समझ नहीं आ रहा था कि अब क्या किया जाए क्योंकि वो बिल्कुल खतरे भरे समुद्र में थे। और उनको समझ ऐसा लगा कि अब ऐसा करते हैं कि कोलंबस को ही समुद्र में फेंक देते हैं और इस तरह से ही वो घर पहुँच पाएँगे। और कोलंबस समझ गया था कि उनके माइंड में क्या चल रहा है उनके मैन के, लेकिन वो रोज उनके बीच में जाता था, उन्हें एनकरेज करने की कोशिश करता था और उनके साथ फ्रेंडली होने की कोशिश करता था और उनको कंफर्ट करने की अपने सॉफ्ट वर्ड से कोशिश करता था और उन्हें ये भी कहता था कि जब वो लैंड पर पहुँच जाएँगे तो उन्हें बहुत अच्छे अच्छे गिफ्ट्स, अवार्ड्स या रिवार्ड्स मिलेंगे। They would win and when they reached land. Sometimes he warned them of punishment. कभी कभी वो उनको डराता भी था, पनिशमेंट दे, दे इस तरह से कहता था कि उनको पनिशमेंट मिलेगी जो उसके खिलाफ, जो कैप्टन है सी का, उसके खिलाफ प्लानिंग करेंगे। इन this way, इस तरह से दिन पर दिन वो आगे जाते गए और प्रॉमिस करते रहे कि लैंड जल्द से जल्द मिल ही जाएगी, लैंड आ ही जाएगी, लेकिन लैंड का कोई नामो निशान नजर नहीं आ रहा था। And yet though they sailed on and on, there was no sign of land. So student, इस ये जो पार्ट वन है इसमें लेसन का एंड नहीं होगा। आपको जब मैं पार्ट टू एक्सप्लेन करूँगी नेक्स्ट वीडियो में, then you will know that ये लेसन का कैसे किस तरह से एंड होगा। So thank you.